हे व्हाट्सअप पीपल, क्या हाल चाल है। मेरा नाम है Vinay Kumar और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि bharat atm app में तीन settlement account kaise add करें। और सबसे पहले बता देता हूं कि settlement account क्या होते हैं। तो जो bharat atm app की जिन्होंने अभी नई नई आईडी बनाई है उन्हें settlement account के बारे में नहीं पता होगा, और जिन्होंने पहले से ही bharat atm app को यूज़ कर रहे हैं उन्हें settlement account के बारे में पता होगा। तो पहले bharat atm app में एक जो पुराना जो ओल्ड वर्जन था bharat atm app का, उसमें जो फीचर था केवल एक settlement account add कर पाते थे, वॉलेट के जो पैसा होता था वो उसी account में ट्रांसफ़र कर पाते थे। अब क्या हो गया, bharat atm app का जो new update आया उसमें अब आप तीन settlement account add कर सकते हो। जब आप तीन से तीन settlement account में अपने account की डिटेल फिल कर दोगे तो आपको जैसे वॉलेट के पैसे को पहले वाले settlement पहले वाले account में ट्रांसफ़र करना है या दूसरे वाले account में ट्रांसफ़र करना है या तीसरे वाले account में ट्रांसफ़र करना है, तो आप किसी भी account में आपको ने वॉलेट के पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ये तीन settlement account kaise add करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए।
गाइस, अब हम जान लेते हैं कि bharat atm app में तीन settlement account को kaise add करना है। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा माय बिजनेस का ऑप्शन, तो जो भी आप आधार कार्ड से पैसा निकालोगे वो आपका माय बिजनेस में जाकर शो होगा। अब आप माय बिजनेस के पैसों को अपने account में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो इसके लिए आपको अपना bank account लिंक करना पड़ेगा, जिसे कहते हैं settlement account. तो यहाँ पर आपको तीन लाइन दिख रही होगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक bank account का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो जैसे कि यहाँ पे लिखा रहा है योर लिंक्ड bank account, तो यहाँ पर मैंने दो account लिंक कर रखे हैं ऑलरेडी पहले से, पहला ये, दूसरा ये। अब मैं आपको तीसरा bank account लिंक करके दिखाऊंगा कैसे आपको लिंक करना है। तो यहाँ पर आपको add new का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे Links your bank account, तो यहाँ पर एक कुछ लाइन लिखी हुई है, please ensure on the account should be same as on the document. यहाँ पर आपको ध्यान देना है, जो भी आपकी पासबुक है बैंक की, उसमें आपका जो account नंबर है, आपका नाम है और आपका बैंक का आईएफएससी कोड है और जो और बैंक का नाम है, वो आपको सही से डालना है यहाँ पर। अगर आप सही से फिल करोगे तो जब भी आपके account में पैसे जा पाएंगे। अगर आपका account का एक भी नंबर मिस्टेक हो जाता है तो किसी दूसरे के account में पैसे चले जाएंगे। तो ध्यान से आपको अपना account नंबर और आईएफएससी कोड डालना है। तो यहाँ पर मैं अपना पेटीएम बैंक का account नंबर डाल देता हूँ। तो मैंने अपना पेटीएम बैंक का account नंबर डाल दिया है। मैंने अपने पेटीएम बैंक का account नंबर यहाँ पर डाल दिया। इस प्रकार से आपको यहाँ पर अपने बैंक का account नंबर डाल देना है। यहाँ पर डालना है आपको आईएफएससी कोड, माने आपको आपकी पासबुक में आईएफएससी कोड दिख जाएगा, वो आपको यहाँ पर डालना है। जैसे कि मैं पेटीएम का आईएफएससी कोड डाल देता हूँ।
तो ये रहा पेटीएम का आईएफएससी कोड, मैंने ये पेटीएम बैंक का आईएफएससी कोड डाल दिया है। यहाँ पर बैंक नेम, जैसे कि आपका स्टेट बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र है, जो भी बैंक हो उसका बैंक का नाम डाल देना। जैसे मेरा पेटीएम बैंक है तो पेटीएम बैंक डाल देता हूँ, पेटीएम बैंक। तो मैंने बैंक का नाम डाल दिया। And what is your UPI, अगर आपके पास यूपीआई आईडी है तो आप डाल सकते हो, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, ये ऑप्शनल एक्स्ट्रा है, इसको डालना या ना डालना कोई ज़रूरत नहीं है। आपको ये तीन चीज़ ज़रूर डालनी है, bank account का नंबर, आईएफएससी कोड और बैंक नेम, ये तीनों चीज़ डालना बहुत ज़रूरी है। और बैंक में आपका क्या नाम है वो भी। अब आपको लिंक माय account पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर प्लीज़ बैठे और यहाँ पे your bank account successfully change माने कि लिंक हो चुका है। तो यहाँ पर प्लीज़ वेट आ रहा है और यहाँ दोबारा से अब आपको इस इन तीन लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको bank account पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मेरे तीन bank account लिंक हो चुके हैं, पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये। अब आपको मुझे किस बैंक में पैसे चाहिए, मुझे चाहिए जो मेरा जो अभी मैंने तीसरा वाला जो bank account लिंक करा है, इस वाले account में पैसे चाहिए। तो आपको ये वाला जो हमारा जो पहला वाला ऑन है इसको ऑन कर लेना है, तीसरे वाले को इस पर क्लिक करना है, ये ऑन हो गया। अब जो भी मेरे जो भी मैं अपने वॉलेट के पैसे को जो ट्रांसफ़र करूँगा, सेटल करूँगा, तो वो मेरे तीसरे वाले account में जाएंगे। और अब मैं चाहता हूँ मुझे तीसरे वाले में नहीं चाहिए तो मुझे पहले वाले में चाहिए, तो पहले वाले को मैं इस पर क्या करूँगा, क्लिक कर दूँगा। तो ये ये दोनों ऑफ हो चुके हैं और ये वाला account ऑन हो चुका है। अब मैं वॉलेट के पैसे को जो ट्रांसफ़र करूँगा तो केवल इसी account में जाएंगे। तो या कहाँ से आप वॉलेट के पैसे को ट्रांसफ़र करते हैं, इस पर क्लिक करके जो भी अमाउंट होता है, जितनी भी आपके वॉलेट में पैसे पड़े होते हैं, और मूव पे क्लिक करते हैं। तो अब आपको पता पड़ चुका होगा कि किस प्रकार से आपको settlement account add करने हैं। और किसी के settlement account गलत add हो चुके हैं और उनको आप हटाना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको बताऊंगा कैसे हटाने हैं आपको वो account.
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करिए। और वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हो तो आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.